Hey guys, welcome back to my channel the beginner girl. आज मैं आपके साथ जो लुक शेयर करने वाली हूँ वो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। वो है एक बंगाली एक्ट्रेस raimasen का इंस्पायर्ड मेकअप लुक। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते रहते हैं कि आपका फेस बहुत ही ज़्यादा raimasen से सिमिलर है, तो मैंने सोचा कि उनका कोई लुक मैं अपने ऊपर क्रिएट करूं और आपके साथ वो लुक शेयर करूं। तो ये है वो लुक जो आप देख रहे हैं अभी। कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये लुक आपको कैसा लग रहा है, क्या मैं raimasen की तरह दिखती हूँ कि नहीं, आपको ये इसमें क्या लगता है, तो प्लीज़ इसको कमेंट करके ज़रूर बताना। सो अगर आप इंटरेस्टेड हो जानने में कि ये लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है तो प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग। लेकिन आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी हिट कर देना ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। And also you can follow me on Instagram, मेरा हैंडल है ए हाईलैंड ड्रीम, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। So let's get started.
तो पहले मैं यूज़ करूँगी Nivea soft moisturiser. Face को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ही ज़रूरी होता है मेकअप के पहले, क्योंकि इससे मेकअप बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होता है। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी ब्लू हेवन का प्राइमर। समर के टाइम में प्राइमर इस्तेमाल करना बहुत ही ज़रूरी होता है। मैं इसको अपने बिग पोर्स की जो एरिया है उधर अप्लाई करूँगी ताकि मेरा सीबम प्रोडक्शन कम हो जाए। नेक्स्ट आईब्रोज़ को फिल इन करने के लिए मैं इस्तेमाल करूँगी मिस क्लेयर का eyebrow pencil in the shade dark brown. Next अपने पिगमेंटेशंस को हाइड करने के लिए मैं करूँगी colour correction with this peach colour lipstick. इसको मैं थोड़ा सा अपने हाथ पे ले लूँगी और फिर फिंगर से ही उसको उधर डिपॉजिट करूँगी और फिंगर से ही उसको ब्लेंड कर लूँगी। आपके फेस पे पिगमेंटेशन है तो आपको कलर करेक्शन करना बहुत ही ज़रूरी होता है।
अब मैं इस्तेमाल करूँगी वेट एंड वाइल्ड का हाईलाइट एंड कॉन्टूर पैलेट से ये बनाना शेड, और इसको मैं एकदम थोड़ा सा जहाँ जहाँ मैंने कलर करेक्शन किया है उधर ही अप्लाई करूँगी ताकि वो फाउंडेशन के साथ या फिर कंसीलर के साथ मिक्स ना हो जाए। इसको मैं पहले अंडर आई, आईलिड और जहाँ जहाँ मेरा पिगमेंटेशन प्रॉब्लम है उधर अप्लाई करूँगी। एंड then fingers की मदद से ही उसको ब्लेंड कर लूँगी। आफ्टर that मैं फिर से इस्तेमाल करूँगी वेट एंड वाइल्ड का वो बनाना शेड और इससे मैं अपने फेस को सेट कर लूँगी ताकि वो क्रीज ना हो जाए। सेम पैलेट से कॉन्टूर शेड को लेके मैं अपने फेस को कॉन्टूर कर लूँगी ताकि मेरा फेस थोड़ा सा पतला दिखे। इसके बाद I look को क्रिएट करने के लिए मैं पहले इस्तेमाल करूँगी Faces Canada का kajal. इसको पहले मैं अपने आईलिड पे थोड़ा सा थिक ड्रॉ कर लूँगी। स्मोकी आई क्रिएट करने के लिए मुझे दो कलर चाहिए, वो है एक ब्लैक और एक ब्राउन। तो एक फ्लैट ब्रश की मदद से मैं ब्लैक आई शेडो को लूँगी और उस kajal के ऊपर उसको डिपॉजिट करूँगी पैट मोशन में।
फिर सेम ये ब्लैक कलर आई शेडो को फ्लैट शेड ब्रश में लेके अपने लोअर लैश लाइन को स्मोक आउट करूँगी। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी वाइट kajal. इससे आँख थोड़ा सा बड़ा दिखते हैं। ये वाला जो kajal है ये NY Bae से है और इसका प्राइस है 62 रुपीज़। वाइट kajal से ही मैं अपने आईब्रो बोन को हाईलाइट कर लूँगी। इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी मेबलिन का हाइपर कर्ल मस्कारा। इससे मैं अपने लैशेस को अच्छे से कोट कर लूँगी। फिर मैं अप्लाई करूँगी थोड़ा सा ब्लश। इसके लिए मैं इस्तेमाल करूँगी Wet n Wild colour icon blush in the shade mellow wine. फिर मैं अप्लाई करूँगी Wet n Wild mega glow highlighter in the shade precious petals. इसको मैं अपने फेस के हाईएस्ट पॉइंट्स पे बहुत ही थोड़ा सा अप्लाई करूँगी। थोड़ा सा मैं अपने इनर कॉर्नर में भी अप्लाई करूँगी, इससे मेरे आईज थोड़ा सा ओपन अप दिखेगा। ब्रश के बिना भी आप स्मोकी आईज क्रिएट कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है, तो आप चाहे तो चेक कर सकते हो। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। And this is my final look.
That is it for today's video guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन को भी हिट कर देना ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। एंड ऑल्सो आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो, मेरा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ। एंड अगर आपको लगता है कि मैं सच में raimasen की तरह दिखती हूँ तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, it will be fun for me. तो मैं मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye and stay home.